भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? हड़प्पा। स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक। दिल्ली पर राज करने वाली प्रथम महिला शासक कौन थी? रजिया सुल्तान। सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर बंदरगाह कौन सा था? लोथल। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम। महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को कहा जाता है। धर्मचक्र प्रवर्तन किस वेद की रचना गद्य एवं पद्य दोनों में की गई है? यजुर्वेद। भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? सैयद अहमद खां। किसके शासनकाल में बौद्ध धर्म दो भागों हीनयान तथा महायान में बंट गया? कनिष्क। लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी। प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? पाटलिपुत्र। दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? मोहम्मद बिन तुगलक। ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई क्या थी? कुल या परिवार। किस शासक के पास एक शक्तिशाली नौसेना थी? चोल। संकीर्तन प्रथा के जन्मदाता कौन थे? चैतन्य। किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता था? औरंगजेब। शहीद आजम उपाधि से किसे सम्मानित किया गया? भगत सिंह। साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन के दौरान किए गए लाठीचार्ज में किस राजनेता की मृत्यु हो गई? लाला लाजपत राय। वहाबी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? सैयद अहमद।